दोस्तों, श्रीलंका के अंदर ये जो क्राइसिस चल रही है, जो वायलेंस चल रहा है, इसके बारे में तो आपने सुना ही होगा। अब इस बीच में न्यूज ये निकल के आ रही है कि श्रीलंका के प्राइम मिनिस्टर Mahinda rajapaska यहाँ पे रिजाइन कर चुके हैं। प्राइम मिनिस्टर ने रिजाइन कर दिया, मतलब पूरी की पूरी इनकी कैबिनेट यहाँ पे डिसॉल्व हो गई है। अब इसका मतलब क्या है? क्या यहाँ Rajapaksa पावर से हट गए? जी नहीं, इसका मतलब ये नहीं है। अभी भी कुर्सी से चिपकने की जो इनकी चाह है वो बची हुई है। Gotabaya rajapaksa अभी भी राष्ट्रपति हैं, उन्होंने राष्ट्रपति के पद से इस्तीफा नहीं दिया है। कल एक्चुअली में श्रीलंका में हो गया काफी तगड़ा बवाल। बवाल इस हद तक आगे क्रॉस कर गया कि gotabayarajapaksa का जो प्रेसिडेंशियल पैलेस है उसके बाहर बहुत सारे लोग धरना प्रदर्शन कर रहे थे। अब इस धरना प्रदर्शन को रोकने के लिए हुआ क्या कि जो Rajapaksas के पॉलिटिकल सपोर्टर्स थे ना, ये बाहर निकले और एक प्रकार से लाठीचार्ज करने लगे प्रोटेस्टर्स के अगेंस्ट, उनके अगेंस्ट असॉल्ट करने लगे। प्रोटेस्टर्स को भी गुस्सा आ गया, प्रोटेस्टर्स ने पलट के यहाँ पे बवाल किया, 150 लोगों को चोट आई। अब इस बीच में एक इवेंट तो बिल्कुल ही आप कह लो कि अनवारंटेड था, अब मतलब इसको एज्यूम नहीं किया था किसी ने। इनके एमपी हैं, एक बहुत सीनियर एमपी है, Rajapaksas के सपोर्टर हैं, जिनका नाम है AmarakeerthiAthukorala. ये अपनी कार से जा रहे थे, इनकी कार को क्राउड ने रोक लिया। इन्हें गुस्सा आया, गुस्से में बाहर निकले, क्राउड को साइड करने के चलते इनके हाथ में बंदूक आ गई, बंदूक से इन्होंने दो लोगों को मार दिया। अब दो लोगों को इन्होंने मार तो दिया, भाग के ये पास में जाके किसी एक बिल्डिंग में छुप गए। लेकिन ऐसा सुनने में आया कि इस एमपी ने बाद में अपने आप को ही गोली मार दी, जो कि चारों तरफ से ये मॉब से घिरे हुए थे, तो इनके बचने के आसार बहुत कम थे। सोचिए, रूलिंग पार्टी के एमपी की यहाँ पे ये हालत हो गई है, तो आप समझ सकते हो कि जो रूलिंग पार्टीज के जो भी लोग हैं वो काफी घबरा गए होंगे। दो कैबिनेट मिनिस्टर्स ने तो ऐसे ही यहाँ पे रिजाइन कर दिया, Mahinda rajapaska ने भी यहाँ पे रिजाइन कर दिया। लेकिन मैं आपको बता दूं, Mahinda rajapaska के रिजाइन करने का ज्यादा कुछ मतलब है नहीं, चूंकि असल ताकतें इस समय पे श्रीलंका के प्रेसिडेंट gotabayarajapaksa के हाथ में है। थोड़ा हिस्ट्री का बैकग्राउंड अगर मैं आपको याद दिला दूं तो 2015 में श्रीलंका में लाया गया था nineteenth amendment to the constitution of Sri Lanka, जिसके चलते प्रेसिडेंट की ताकत पे थोड़ी लगाम लगाई गई थी, प्रेसिडेंट की ताकत कम की गई थी, ओवरऑल इलेक्टेड कैबिनेट की ताकत बढ़ाई गई थी और इलेक्टेड कैबिनेट और प्रेसिडेंट को अकाउंटेबल किया गया था। यह हुआ था 15वें संशोधन के थ्रू 2015 में श्रीलंका में। लेकिन जब ये Rajapaksa फिर से इलेक्ट होके आए तो 2020 में इन्होंने 20वां संशोधन लागू किया, ट्वेंटियथ अमेंडमेंट लागू किया और उसके चलते प्रेसिडेंट की ताकत फिर से बढ़ा दी गई। तो अभी के लिए gotabayarajapaksa के पास बहुत ताकत है और श्रीलंका के अंदर जो भी प्रोटेस्ट चल रहे हैं उसको शांत करने के लिए अप्रैल के लगभग अप्रैल के लगभग एक डिसीजन आया था Mahinda rajapaska के। देखिए पहले तो क्या हुआ था मैं आपको बता दूं, जब से बवाल चालू हुआ है ना श्रीलंका के अंदर, जो कैबिनेट है उसको डिसॉल्व किया गया, नई कैबिनेट बनाई गई, लेकिन उस नई कैबिनेट में Mahinda rajapaska डटे हुए हैं। कहीं ना कहीं लोगों के अंदर श्रीलंका में गुस्सा लीडर्स के प्रति बहुत है। Mahinda rajapaska और gotabayarajapaksa की इकोनॉमिक पॉलिसीज फेल कर गई हैं, उसके बाद भी ये दोनों लीडर्स रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ले रहे हैं और सबसे खास बात अपनी कुर्सी पर से नीचे नहीं उतर रहे। तो जब कैबिनेट दूसरी बनाई गई, पूरी रिजाइन कर दी गई कैबिनेट, उसके बाद भी प्रधानमंत्री Mahinda rajapaska ही बने, उनसे अपनी कुर्सी नहीं छोड़ी गई।
और अप्रैल के लगभग यह बोला गया था कि जो 19वां संशोधन है ना, इसको हम वापस ले आएँगे, इसको हम रिस्टोर कर देंगे। 19वें संशोधन को 20वें संशोधन के थ्रू श्रीलंका की सरकार ने हटा दिया था और प्रेसिडेंट की ताकत फिर से बढ़ा दी थी। तो श्रीलंका के लोगों को एक पपलू दिया और लगभग मिड अप्रैल में ये अनाउंसमेंट आया श्रीलंका की रूलिंग कैबिनेट की तरफ से कि एक काम करेंगे, हम 19वें संशोधन को फिर से ले आएँगे, 20वां संशोधन हटा देंगे। ये सब कुछ श्रीलंका की रूलिंग पार्टी सिर्फ इसलिए कर रही थी कि लोगों के गुस्से को शांत हो पाए, लेकिन लोग शायद अब इन लीडर्स को अपने ऊपर देखना ही नहीं चाहते। इसका सबसे बड़ा प्रूफ आपको तब मिलेगा जो Rajapaksa रूलिंग फैमिली है ना, साउदर्न हम्बनटोटा डिस्ट्रिक्ट जो है श्रीलंका की, वहाँ पे इनका एक एंसेस्ट्रल विलेज है। वहाँ पे मेदा मुलाना में Rajapaksa मेमोरियल मॉन्यूमेंट था, इस मॉन्यूमेंट तक को लोगों ने तोड़ डाला। इस हद तक वो यहाँ पे अपने लीडर से नाराज हो रखे हैं, खौरियाए हैं। बहुत से गवर्नमेंट जो सपोर्टर्स हैं उनके लोगों के घर जला दिए गए, रूलिंग पार्टी के जो लॉ मेकर्स हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, उनके घर जला दिए गए। इनके रूलिंग मेंबर ऑफ पार्लियामेंट का सड़कों पे चलना मुश्किल हो रहा है। एक आदमी की गाड़ी, MP AmarakeerthiAthukorala की गाड़ी रोक दी और इतना हद तक वायलेंस हुआ कि उसने गोली चलाई, दो लोगों की मौत हो गई, भाग के गया, कहीं छुप गया, चारों तरफ से घिर गया, इतना टेंशन में आ गया, अपने आप को ही गोली मार ली। मतलब बहुत ज्यादा ग्रेव इकोनॉमिक क्राइसिस है श्रीलंका के अंदर। फूड, फ्यूल, कुकिंग गैस की शॉर्टेज है और श्रीलंकन लीडर्स अकाउंटेबल नहीं हो पा रहे हैं अपनी जनता की तरफ, अपनी कुर्सी को छोड़ नहीं पा रहे हैं। इतने बवाल के बाद भी अभी Mahinda rajapaska ने रिजाइन किया है, Gotabaya rajapaksa जो प्रेसिडेंट है वो अभी भी कुर्सी पर बैठे हैं। ये Rajapaksa फैमिली का जो एंसेस्ट्रल होम था, इसको भी यहाँ पे आग लगा दी गई। ओवरऑल जो इनका म्यूजियम था Rajapaksa म्यूजियम, उनके अंदर Rajapaksa की वैक्स स्टैच्यूज थी, इनको यहाँ पे आग लगा दिया गया। इन वैक्स स्टैच्यूज को 2014 के लगभग बनाया गया था। इस स्ट्रक्चर को बनाने के लिए कुछ पैसों का घपला हुआ था। तो ये सब चीजें अब बहुत तेजी से बाहर निकल के आई। वैसे नॉर्मल कोर्स में लोगों को खाना पानी मिलता रहता है तो वो ज्यादा जल्दी नाराज नहीं होते, लेकिन जब अब उनको खाना पानी नहीं मिल रहा है तो सबसे पहला गुस्सा अगर किसी के अगेंस्ट उबड़ेगा तो वो लीडर्स के अगेंस्ट उमड़ेगा, और वही यहाँ पे उमड़ रहा है। Mahinda rajapaska resign कर चुके हैं, Gotabaya rajapaksa कितने दिन प्रेसिडेंट की कुर्सी पर रहेंगे पता नहीं, हालाँकि हट तो वो अभी भी नहीं रहे। कुल मिला के इतनी क्राइसिस के बाद तो मॉरल अकाउंटेबिलिटी के बेसिस पे आपको रिजाइन कर देना चाहिए, ब्यूरोक्रेट्स के हाथों में ताकत दे देनी चाहिए और तुरंत नए इलेक्शंस यहाँ पे अनाउंस करने चाहिए। लेकिन ओवरऑल ये कुर्सी नहीं छोड़ी जा रही। अभी भी जो प्रेसिडेंट है Gotabaya rajapaksa, वो शायद कुछ ऐसा कर रहे हैं कि जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनके साथ मिलकर एक सरकार बनाई जाएगी, लेकिन लोगों का मूड कुछ और ही बता रहा है। लोगों के मूड के हिसाब से चलना यहाँ बहुत जरूरी है, क्योंकि शायद लीडर्स यहाँ पे चल नहीं पा रहे हैं। कुर्सी की जो चाहत है इतनी इकोनॉमिक क्राइसिस के बाद भी नहीं छोड़ी जा रही है Rajapaksa की। तो एक छोटा सा न्यूज एनालिसिस था। Thank you for watching friends. एक वीडियो के कंटेक्स्ट में मैंने पहले ही बना रखी severe economic crisis of Sri Lanka, इसको देख लीजिएगा। श्रीलंका की इकोनॉमिक क्राइसिस के रिस्पेक्ट में आपको कुछ और एडिशनल जानकारी मिल जाएगी। Have a great day friends, good bye, ध्यान रखिए, पढ़ते लिखते।